गमले में लगाओ या हैंगिंग बास्केट में, बहुत ही प्रीटी लगता है। खूबसूरत सा सकुलेंट फैमिली से बिलोंग करने वाला ये पौधा, इसका नाम है पत्थरचट्टा और कभी भी नहीं मरता। अगर कंडीशंस का ध्यान रखा जाए तो बीसों साल आपके गार्डन में ज्यों की त्यों हरा भरा बना रहेगा। तो इसी के बारे में बात करेंगे, इसे कैसे ग्रो करें। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। नमस्कार, मैं हूं आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata, gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये पौधा सकुलेंट वैरायटी से बिलोंग करता है। ये रेगिस्तान का पौधा है। ये अपनी पत्तियों और स्टेम्स में खाना पानी स्टोर कर लेता है, इसलिए इसकी पत्तियां और स्टेम्स जो है मोटी-मोटी होती हैं। यही वजह है कि इस पौधे को कम पानी की ज़रूरत होती है। आप कहीं घूमने गए हो, दो चार दिन पानी नहीं भी दिया तो ये पौधा जिंदा रहेगा। और पॉट की बात करें तो ये छोटे से छोटे पॉट में आसानी से सरवाइव कर जाता है, क्योंकि इसकी रूट्स जो है बहुत ही छोटी होती हैं। ये पौधा गार्डन में ग्रीनरी ऐड करता है, जहाँ वहाँ इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी है। किडनी में स्टोन हो तो खाली पेट रोजाना इसकी चार पांच पत्तियों का सेवन करने से स्टोन जो है राख बनकर निकल जाता है। और वाटरिंग की बात करें तो इसकी मिट्टी इस तरह से सूखी रहनी चाहिए। इसे तभी वाटरिंग करें जब इसकी सॉइल पत्थर जैसी सूख जाए। ओवर वाटरिंग इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो इसकी पत्तियां अगर जली भुनी सी आने लगे तो देखिए फ्रेंड्स, मैं इसकी प्रोपेगेशन दिखा रही हूँ। इसकी कोई पत्ती टूट कर पॉट में गिर जाती है तो उसमें इस तरह से बेबी प्लांट बन जाता है। मैं आपको दिखा रही हूँ, हर पत्ती के ऊपर छोटे-छोटे से बेबी प्लांट निकले हुए हैं। ये ना ही मरते हैं। इस तरह से हमने उठा भी लिए तो ये मरेंगे नहीं, ये अपने आप ही देखिए छोटी सी रूट्स है साथ में, तो इस तरह से गिर गिर कर ढेरों बेबी प्लांट ये पौधा बनाता है। इसका के ऊपर पेस्ट अटैक की बात करें तो इसके ऊपर कभी भी किसी तरह का पेस्ट का अटैक नहीं होता है, इसलिए ये पौधा कभी नहीं मरता। लोकेशन की बात करें तो अब समर का सीज़न है तो आप इसे सेमी शेड में प्लेस करें जहाँ पर तेज़ धूप ना इसे लगे, या मॉर्निंग की दो घंटे की सनलाइट इसे प्रोवाइड करें, या किसी ग्रीन नेट के नीचे या फाइबर की शेड के नीचे या किसी बड़े पेड़ के नीचे भी आप इसे रख सकते हैं।
बहुत ज़्यादा तेज़ धूप से, दोपहर की धूप से इसकी जो है लीव्स बर्न होने लगती हैं और येलो होने लगती हैं। अगर इस पौधे में कोई प्रॉब्लम आती है तो वो आती है मरोड़िया रोग की या पत्तियाँ येलो होने की या बर्न होने की। या तो तेज़ गर्मी से इसकी पत्तियाँ बर्न होने लगती हैं या ओवर वाटरिंग से इसकी पत्तियाँ येलो हो होकर गिरने लगती हैं। अगर मरोड़िया रोग हो जाए, इसकी पत्तियाँ मुड़ी मुड़ी सी आने लगे तो समझ लो कि इसमें न्यूट्रिशन की कमी हो गई है, तब इसको हम खाद पानी डालेंगे। तो मंथली आप इसे नाइट्रोजन रिच फर्टिलाइज़र डालते रहें, बहुत ही तेज़ी से ग्रोथ करेगा। आप गर्म वर्मी कंपोस्ट के दो चम्मच पानी में घोलें और पॉट में डाल दें, या आप यूज चाय की पत्ती का एक चम्मच भी मंथली डाल सकते हो। देखिए कितने ढेरों बेबी प्लांट बने पड़े हैं और ज़्यादा खाद पानी ये पौधा नहीं माँगता। सॉइल मिक्सचर की बात करें तो आप इसे सैंडी सॉइल में लगाएँ। Thirty percent garden soil, thirty percent river sand, एक चम्मच नीम की खली और थर्टी परसेंट वर्मी कंपोस्ट या सड़ी हुई गोबर की खाद इसमें मिलाएँ। बहुत ही भुरभुरी सी मिट्टी बनाएँ तो ये पौधा आराम से चलता रहता है। अगर आप इसकी प्रोपगेशन करना चाहते हो, नए पौधे बनाना चाहते हो तो अब अच्छा सीज़न है। इसकी स्टेम कटिंग से आसानी से कटिंग लग जाती है। एक एक पत्ती को तोड़ कहीं से ले आते हो आप। तो देखिए दो चम्मच ये वर्मी कंपोस्ट मैं जग में डाल डाल रही हूँ। आधा ग्लास जग, आधा जग जो है पानी का है, तो मैं ये दो पोट है मेरे, दोनों में डाल दूँगी। एक पत्ती अगर कहीं से इसकी ले आते हो तो आप अब आराम से इसको प्रोपगेट कर सकते हो। अब इसका अच्छा सीज़न है, ग्रोइंग पीरियड में ही ये प्रोपगेट होता है या बारिश के सीज़न में भी ये प्रोपगेट हो जाता है। देखिए हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ कितना अच्छा लग रहा है। तो आप भी लगाइए इस पौधे को। यूजफुल लगी हो जानकारी तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thank you for watching.